Hello everyone, welcome to day two of our new series one day one trade, जहाँ पे डेली मैं बैंक निफ्टी या निफ्टी में एक option ट्रेड लेता हूँ और रिगार्डलेस ऑफ मेरा प्रॉफिट हो कि लॉस, मैं उस दिन trading बंद कर देता हूँ टू इम्प्रूव my psychology. तो आज का ट्रेड मैंने निफ्टी में लिया था और आज का ट्रेड ब्रेकआउट ट्रेड था, पर अनफॉर्चुनेटली हमारा टेन पॉइंट्स का स्टॉप लॉस बुक हो गया और हमें थाउजेंड पॉइंट्स का थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ। तो चलिए चार्ट पे चल के देखते हैं कि मैंने ट्रेड किस लॉजिक के बेसिस पे लिया। तो अगर आज के मेरे के ट्रेड को देखेंगे तो आज का मेरा ट्रेड निफ्टी में था। तो अगर हम लोग निफ्टी के वन आवर के चार्ट को देखें तो आप देखेंगे कि निफ्टी का एक ये बहुत ही बहुत ही इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया था जो कि ब्रेक हुआ था ये 27 मई को, और ये एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा था जो कि है सिक्सटीन फोर हंड्रेड का लेवल। तो आज मार्केट एक गैप डाउन खुला था और यही लेवल और ये सिक्सटीन फोर हंड्रेड का एक इम्पॉर्टेंट लेवल था। तो मेरे को लगा कि मार्केट ने सुबह के टाइम इस लेवल को ब्रेक किया है, तो मैंने ये ट्रेड तब लिया था जब ये मार्केट नीचे के लेवल्स को सस्टेन नहीं कर पाया और ये ट्वेल्व टेन ट्वेल्व ट्वेंटी के अराउंड एक ब्रेक अप देता है, अगेन इस लेवल को ब्रेक करता है और मेरे को लगता है कि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। तो इस लेवल को मार्केट रिस्पेक्ट करेगा और ब्रेकआउट करके ब्रेकडाउन होने के बाद भी मार्केट वहाँ पे सपोर्ट नहीं करेगा, इसलिए मैंने इस कैंडल की इस इसके नेक्स्ट रिटेस्ट के टाइम पे मैंने यहाँ पे फाइव मिनट चार्ट पे ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव के कैंडल पे एंट्री ली थी, option बाइंग करी थी, सिक्सटीन फोर हंड्रेड का कॉल option बाय करा था। पर अनफॉर्चुनेटली उसके बाद मार्केट एकदम साइडवेज चला गया और हमारा स्टॉप लॉस बुक हो गया था। तो जैसा कि आप ज़ीरोधा पे देख सकते हैं, आज का हमारा थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉप लॉस बुक हुआ है। ये रही हमारी एंट्री। और अगर आप इसके चार्ट को देखेंगे तो मैंने इलेवन ट्वेंटी फाइव की कैंडल पे एंट्री करी थी, समवॉट इस लेवल पे वन वन एट के लेवल पे, और ये मेरा स्टॉप लॉस था, ये बुक हो गया था। और मेरा टारगेट थर्टी पॉइंट्स का था वन फिफ्टी का, पर मार्केट आज कहीं भी मूव नहीं करा तो इसीलिए मेरा स्टॉप लॉस बुक हो गया। पर कोई बात नहीं, ये सब तो लगा ही रहता है, मे बी कल हम एक अच्छा ट्रेड ले पाएंगे। तो ये था आज का मेरा ट्रेड। मेरा अनफॉर्चुनेटली आज स्टॉप लॉस बुक हुआ और थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ, पर मेरे को लगता है मेरी एंट्री या फिर मेरे trading साइकोलॉजी में आज कोई भी दिक्कत नहीं थी। आज का मार्केट बहुत ही ज़्यादा साइडवेज था और आज option बाइंग के लिए मार्केट नहीं बना था, इसीलिए मेरा स्टॉप लॉस बुक हो गया। पर कोई बात नहीं, कल हम लोग ट्राई करेंगे। That's it for today's video. Hope you liked it. Please subscribe to the channel if you are liking this new series. Thank you.